हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग Rainbow Class 8 से लेसन नंबर टू, लेसन नंबर 13, जिस लेसन का नाम Planets rool call है। फ्रेंड्स, इसका हम लोग जो है आज क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही है कि मैंने इसका हिंदी अनुवाद ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, तो अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप प्लीज़ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, वहाँ पर आपको जो है वीडियो की लिंक मिल जाएगी। साथ ही साथ फ्रेंड्स, एक और बात मैं बताना चाहता हूँ कि आपको Rainbow Class 8 से रिलेटेड कोई भी वीडियो अगर चाहिए, क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड या फिर मतलब हिंदी एक्सप्लेनेशन से रिलेटेड आपको वीडियोस चाहिए, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आसानी से चेक कर सकते हैं। आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। तो चलिए हम लोग जो है इसके क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो ये है कि how many planets are there in in the solar system. Okay friends, यानी प्रश्न हमसे ये किया जा रहा है, क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है कि how many planets are there in the solar system. जो सोलर सिस्टम है, जो सौरमंडल है, राइट फ्रेंड्स, जो सौरमंडल है उसमें कितने तारे हैं, कितने प्लैनेट्स हैं, ग्रह हैं, आप समझ रहे हो फ्रेंड्स। तो जैसा कि अगर आपने हिंदी अनुवाद पढ़ा है तो आपको पता होगा कि हिंदी एक्सप्लेनेशन में मैंने आपको बताया था कि जो प्लैनेट्स हैं वो टोटल उनकी संख्या जो है, the number of planets are 8। तो मतलब हमारे ग्रहों की संख्या टोटल 8 है। तो उसको हम लोग आंसर कैसे देंगे, चलिए हम लोग इसको देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जो आपको आंसर दिख रहा है वो ये है कि the there are 8 planets in our solar system, right friends. तो यहाँ पर हमने ये बोल दिया है कि, आम, हमारे सोलर सिस्टम में, हमारे सौरमंडल में 8 ग्रह हैं, सॉरी फ्रेंड्स 8 प्लैनेट्स हैं, ठीक है फ्रेंड्स, 8 ग्रह हैं। ओके, तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, आपको फर्स्ट आंसर पता चल गया। अब चलिए फ्रेंड्स सेकंड आंसर को देखते हैं। फ्रेंड्स, जो सेकंड आंसर है, क्वेश्चन है, वो ये है कि name the planets closest to the sun. उस प्लेनेट, उस प्लेनेट का नाम लिखना है जो सूरज के सबसे करीब है। तो आपको पता है कि मर्क्यूरी वो प्लेनेट है जो कि सूरज से बहुत ही करीब है, राइट। थर्ड है कि which planet is known as the red planet. वो कौन सा ग्रह है जिसे जो है लाल तारा के रूप में या लाल ग्रह के रूप में जाना जाता है। तो आई, I hope friends कि आपको पता है कि वो मार्स है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि which is the largest planet in our in our solar system, right. अब देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि वो कौन सा प्लेनेट है, वो कौन सा ग्रह है जो हमारे सोलर के सिस्टम का सबसे बड़ा ग्रह है, जो हमारे सौरमंडल का सबसे बड़वन ग्रह है, वो कौन सा ग्रह है। तो आपको पता ही है कि जुपिटर, ठीक है फ्रेंड्स, जो जुपिटर है हमारा वो सबसे बड़ा मतलब प्लेनेट है, राइट।
तो आपको जो है आ, मतलब सिंपली मैं बता रहा हूँ कि इन सभी क्वेश्चनों का आंसर कैसे लिखना है, वो आप कैसे लिख लोगे वो मैं बता रहा हूँ, राइट। अभी देखिए यहाँ पर आगे ये पूछा जा रहा है कि which is, sorry friends, ई वाला, ई वाला क्वेश्चन ये है कि what are Saturn's ring made of. अब जो सैटर्न की जो रिंग्स हैं, ठीक, जो सैटर्न्स के जो रिंग हैं वो किस चीज़ से मिलकर बने हुए हैं। चलिए मैं इसके आंसर को बताता हूँ, उसके बाद मैं आपको बी, सी और डी के आंसर्स को बताऊंगा कि उन्हें कैसे लिखने हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर आंसर आप देख सकते हैं, लिखा गया है Saturn's rings are made of dust and ice. जैसा कि आपको पता ही है कि मैंने हिंदी अनुवाद में भी आपको बताया था कि जो सैटर्न है उसके जो है मतलब you know, जो रिंग है वो आइस से और डस्ट से मिलकर बने हुए हैं। तो आपको पता ही होगा, वो मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ था। फ्रेंड्स जो हमारा बी वाला आंसर था कि मतलब नेम the planet जो कि मतलब सूरज के सबसे करीब है, तो इसका आप आंसर यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको बताया गया है Mercury is the closest to the sun, right. तो मर्क्यूरी जो है वो सूरज के काफ़ी करीब है। फ्रेंड्स जो उसका नेक्स्ट वाला क्वेश्चन था यानी क्वेश्चन नंबर सी, तो वो है कि Mars, M A R S, Mars is known as red planet. Okay friends, आप देख सकते हो यहाँ पर Mars is known as red planet. यहाँ पर जो मार्स है उसे ही हम लोग लाल ग्रह के रूप में जानते हैं। तो I hope कि ये भी आपको पता हो गया होगा। अब चलिए जुपिटर वाला हम लोग देख लेते हैं कि जुपिटर वाला आंसर क्या होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको करना यही है कि सिर्फ आंसर में आपको जुपिटर लिख लेने के तुरंत बाद, ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको बता रहा हूँ कि जुपिटर लिख लेने के तुरंत बाद आगे आपको लिखना है is the largest planet in our solar system. ठीक है फ्रेंड्स, यानी आप डी वाले क्वेश्चन का जब आंसर लिखने जाओगे यानी तो वो तो आपको लिख ही लेना है कि which is the largest planet in our solar system. अब जब आप इसका आंसर लिखोगे तो आपको लिख लेना है जुपिटर। ठीक है फ्रेंड्स, यानी विच को हटा देना है आंसर में और इसके आगे लिखना है जुपिटर, और बाकी ये सारा का सारा आपको लिख देना है कि Jupiter is the largest planet in our solar system. ठीक है फ्रेंड्स, I hope कि आपको पता चल गया होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आप अगर आप देखोगे तो एफ नंबर वाला आपको जो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है वो एक you know GK से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, जिसमें ये पूछा जा रहा है कि how much time to the sun's rain sun's rays to take traveller from from the space to the earth. यहाँ पर डायरेक्टली पूछा जा रहा है कि आप ये बताओ कि जो जो सन की रेस होती हैं, जो सूरज की किरणें होती हैं, वो पृथ्वी तक आने में मतलब you know वहाँ से चलकर पृथ्वी तक आने में कितना वक्त लेती हैं। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि आठ मिनट बीस सेकेंड लेती हैं। तो ये जैसा कि इस बुक में नहीं बताया गया, पर फिर भी हम लोग जो है इसका आंसर डायरेक्टली लिख लेंगे और वो कैसा आंसर होगा चलिए देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप डायरेक्टली जो है एट मिनट ट्वेंटी सेकेंड्स आप लिख सकते हो। ये इसके आंसर में आप लिख लोगे तो वो आंसर आपका पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। राइट फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो आंसर को बड़ा कर सकते हो, और बड़ा जब करोगे तो आप किस तरह से लिखोगे वो भी मैं बता देता हूँ। उस कंडीशन में फ्रेंड्स आपको बड़ा जब आप आंसर लिखने जाओगे तो उस कंडीशन में आपको लिख लेना है eight minutes twenty seconds sun's rays take to travel from the space to earth. ठीक है फ्रेंड्स, मतलब वो ट्वेंटी सेकेंड्स वगैरह वगैरह लिख लेने के बाद आपको sun's rays take traveller from वगैरह से लेकर के आपको यहाँ तक लिख लेना है, राइट। अब चलिए हम लोग जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और लास्ट क्वेश्चन की तरफ, और वो ये है कि who was the first person to reach space. उस व्यक्ति का आपको नाम बताना है you know जो कि पहली बार जो है स्पेस में गया था। ये भी एक जीके से रिलेटेड क्वेश्चन है, पर इसका आंसर क्या होगा चलिए मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स वो योगी, यूरी गागरिन थे जो कि पहली बार जो है you know space में गए थे। तो आप लिख सकते हो कि Yuri Gagarin was the first person to reach space. ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका आंसर हो जाएगा, आप इस तरीके से लिख सकते हैं। फ्रेंड्स मुझे पता है कि अब आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी क्वेश्चन आंसर में, आप इसको बिंदास नोट कर सकते हो। यहाँ पर यह है कि fill in the blanks to the right facts about the planets on the which you live. यहाँ पर जो है आपको उस प्लैनेट के बारे में कुछ बातें बतानी है इसमें जिसमें आप रहते हो। तो चलिए यहाँ पर पहला ये है कि नेम, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि the name of my planet is. अब मेरे प्लेनेट का जो नाम है वो है अर्थ। यहाँ पर आप अर्थ भर दोगे, अर्थ इज़ द, यहाँ पर थर्ड नंबर का है तो हम तीसरे नंबर का लिख लेंगे प्लेनेट टू द सन. यहाँ पर है माई प्लेनेट इज बिटवीन, जो हमारा ग्रह है वो किसके बीच में है, तो वेनस यानी शुक्र ग्रह के और मार्स ग्रह के बीच में है, राइट। यहाँ पर आपको देखिए फ्रेंड्स, मैं बता दूँ कि आड़े टेढ़े वर्ड्स लिखे गए हैं और इनको जो है क्लियर करके लिख लेना है। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे तो मर्क्यूरी लिखा गया है, जबकि मर्क्यूरी की जो वर्ड मीनिंग है वो अलग-अलग इधर-उधर करके लिख दी गई है, तो हमने इसको क्लियर करके मर्क्यूरी यहाँ पर लिख दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, साथ ही साथ ये वेनस लिखा गया है, पर इसमें जो है इसकी वर्ड मीनिंग्स अलग-अलग लिखी, मतलब इसके लेटर आगे पीछे करके लिखे गए हैं, तो हमें उन्हीं को क्लियर करते हुए लिख देना है। तो ये वेनस है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर जो आप देख रहे हो ये अर्थ है, ये मार्स है, जुपिटर है, इसके अलावा जो है ये सैटर्न है। ये कई सारे जो है ये हमारे जो प्लैनेट्स हैं उन सभी का यहाँ पर नाम दिया गया है गलत सलत करते हुए। ठीक है फ्रेंड्स, ये यूरेनस है, ये नेपच्यून है, तो ये सारे आपको क्लियर करके लिख लेने हैं। I hope friends कि ये वीडियो आपको बहुत ही इंटरटेनिंग लगा होगा और बहुत ही मतलब you know मज़ेदार लगा होगा। फ्रेंड्स वीडियो से रिलेटेड अगर किसी भी तरह की अगर आपको प्रॉब्लम हो या कोई एडवाइस हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें, और साथ ही साथ हमें आप ये भी बताएँ कि आपको किस लेसन की वीडियोस चाहिए।
मैं उन वीडियोस को बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आपको ऐसा लगता है कि you know friends मुझे जो है और भी थोड़ा सा क्लियर करना चाहिए और भी आपको अच्छे से समझाना चाहिए, तो आप इस बात के लिए भी हमें कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं इसके अगले वीडियो में। आप प्लेलिस्ट कर अ, क्या बोलते हैं डिस्क्रिप्शन चेक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video. Video देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।